श्री गणेशाय नमः। जय चौथ माता की। स्वागत है आप सभी का मेरे H S Bhardwaj YouTube channel पर। आज मैं आपको करवा चौथ का महा उपाय बता रहा हूँ। करवा चौथ की शाम को कथा सुनते समय आपको एक चीज़ चौथ माता के सामने रखनी है, अपनी मनोकामना बोल करके, पुत्र की मनोकामना बोल करके, और वह चीज़ जब आप चंद्रमा को अर्घ दे लें उसके बाद में वह चीज़ आपको खानी है। यह चौथ माता और भगवान गणेश जी का आशीर्वाद है। इससे आपकी मनोकामना अवश्य पूरी होगी और सोनी गोद आपकी भरेगी। आज के दिन जो भी आप वरदान मांगेंगे, जो आपके मन में इच्छा है, आपकी प्रत्येक इच्छा चौथ माता पूरी करेंगे। आज के दिन विशेष महत्व होता है। करवा चौथ के दिन भगवान शिव, गणेश जी, माता पार्वती और चौथ माता की पूजा की जाती है। शाम को पाँच बजे और सात बजे के बीच में कथा सुनी जाती है। जब आप कथा सुन रहे हो तो उस समय दो केले के फल और नारियल गणेश जी और करवा चौथ माता के सामने आपको रख देने हैं। जहाँ पर आप कथा सुन रहे हो वहीं पर ये चीज़ें ला करके रख देनी है। फिर आपको कथा सुननी है। कथा सुनते समय भगवान गणेश जी को हरिद्वार अर्पण करें। साथ ही एक लोटा जल का भर के रखना है। विधि आपको सारी पता होगी, जिस प्रकार से आपके यहाँ रिवाज है उसी प्रकार से आपको पूजन करना है। दीपक जला करके हाथ में पुष्प लेकर के भगवान गणेश जी से प्रार्थना करना है, चौथ माता से प्रार्थना करना है और सुहाग की सभी चीज़ें आपको धारण करनी है। आज सुहाग का व्रत होता है। फिर जब आप कथा सुन लें तो आपको रात के समय चंद्रमा को अर्घ देते हैं। चंद्रमा को अर्घ देने के बाद में आप मीठे से, घर के बने मीठे से आप अपना व्रत खोलें या बाजार से मीठा ले आए, उससे व्रत खोलें। और फिर व्रत खोलने के बाद में जब खाना खाएं तो उस समय आपको पहले वो केले का फल और साथ ही आपको नारियल का प्रसाद, ये दो चीज़ें आपको ज़रूर खानी है। इससे आपकी मनोकामना अवश्य ही पूरी होगी। बहुत लोगों के यहाँ पर नियम होता है कि गुरुवार के दिन केला नहीं खाते तो वह दूसरे दिन केले का प्रसाद खा सकते हैं। बारह बजे के बाद केले का प्रसाद खा सकते हैं, लेकिन नारियल का प्रसाद आपको ज़रूर खाना है। अगर आप ये प्रसाद खाते हैं तो आपको पुत्र प्राप्ति का आशीर्वाद प्राप्त होगा पूरे विश्वास के साथ में और बिना किसी को बताए। अगर आपको कोई पूछता है कि आप अलग से ये नारियल का प्रसाद और केला क्यों रख रहे हो, तो आपको नहीं बताना है, आपको अपनी इच्छा बोल करके ये प्रसाद खाना है। चौथ माता आपकी प्रत्येक मनोकामना पूरी करेंगे। वीडियो को शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, कमेंट में श्री गणेशाय नमः, जय चौथ माता की जरूर लिखें। आपकी हर मनोकामना पूरी होगी।